पहले ही कहा था मध्ध प्रदेश में कोई कांटे की ठकर नहीं है भारती जंता पार्टी भारी बहुमत से जीतेगी प्रधान मंत्री जी के प्रती प्रेम उनका नेत्रत्व अमित साह जी की रणनीती नड़ा जी की का मार्ग दर्शन कारिकरताओं का अनथक परिश्रम और हमा प्रदेश की सरकार की अनेकों योजनाएं जिनने जनता की जिन्दगी बदली है और विकास यह इस पस्ट बताते थे के भारती जनता पार्टी भारी बहुमत से जीतेगी मैं तो हमेशा आत्म विस्वास से भरा रहा और मनें सदैब कहा कि जो एक जिक पोल कह रहा है वो लगता है लाडली बहना का कमाल है कि देखो कांटे की टकर कांटे की टकर लाडली बहनाओं ने सारे कांटे निकाल दी कोई कांटा बचे ही नहीं मैंने ऐसा चुनाओं नहीं देखा कि जहां हम जाते थे पुरसों की भीर तो होती थी लेकिन उससे ज़्यादा बहने आती थ आती थी बच्चे भी आते थे और बेहनों का जो लाड़ और प्यार मिला वो अद्वुत और अभुत पूर्व है अभी भी मैं कई जगे जाता हूं तो बहने दोड़ के जाती और यह कहती कि भीया अपन जीत रहें वो यह नहीं कहती कि बीजेपी की सरकार बनेगी कि आपकी स मतकार किया है वोटिंग के बाद हमारे बीजेपी की कई नेताओं से बात थी अनुपचारी चर्चा में भी आप 140 तक पोचे बीजेपी अन्य नेता भी 140 तक नहीं पोच पारें 120 पच्चीस 130 तक ही पोच पारें लेकिन यह तो मैंने केवल संभल के बोला था लेकिन मैंने अधेंसे बेहनों का स्नेह और प्रेम मिल रहा है और जनता की जैसी भीड उमड रही है नतीजे अब प्रित्यासित आएंगे अभूत पूर्व आएंगे अब मुझे कुछ कहना नहीं है उनको दावा करने का अधिकार है भाई उनको दावा करने दीजिए